हेलो फ्रेंट्स आज की जो वीडियो है वो MS8 के जो इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एक्जाम अभी जस्ट आने वाला है उसके बारे में है अब MS8 जो है MBA का सबसे हार कोड माना जाता है उसको पास करने में काफी टाइम लगता है इसलिए जो है मैंने कोसिज किया है कि मैक्स इंपोर्टेंट क्वेश्चन सभी के उपर 123 MS1234567891011 सब तब के उपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन के उपर वीडियो बनाई है उसमें से मैक्सिमम सभी को जो है वो क्वेश्चन मिले है पूरे को पूरे एक्जाम में तो इसी बेस में मैंने MS8 का जो है दुबारा एक व उसको एक-एक करके जो एक्जाम में क्वेश्चन आया है उनको रेफर कर लो और मैंने फिर MS8 की जो वीडियो है यूनिट वाइज 1,2,3,4,5 करके ऐसे मैंने कोसिस किया है जितना हो सकेट एक्जाम से पहले बनाने की जो कुछ बची रिया है वह भी जल्द मैं अपलोड कर करें वीडियो को और आपको फ्यूचर में कोई भी दिक्कत आती है तो आप कॉमेंट कर सकते हैं तो अब जिसको मैत नहीं आता मैं अब ऐसी टेक्टिस बताऊंगा जिसको मैत नहीं आता वो भी जो है MS8 को फर्स चांस में कैसे किलियर करना है उसकी पूरी स्ट्रेटेजी बताऊंगा मैंने जो लास्ट सिफ्टीनियर के क्वेश्चन पेपर से उनको अलाइज किया उसका पूरा निचोड निकाला है और आप मैंने सिस्टम बताऊंगा उस तरीके के सिस्टम को आपको फोलो करते वे आगे बढ़ना है तो जो मैंने क्वेश्चन बनाए हैं कुछ क्वेश्चन मैंने थोरिटिकल क्वेश्चन मनाए हैं जो आते हैं कुछ जो है सोट नोट बनाए हैं जो आते हैं और जो है कुछ मैथमेटिकल क्वेश्चन जो रिपीटिंग क्वेश्चन होते हैं जो जादा आते हैं वो मैंने बनाए हैं तो आपको उन सब चीजों को दे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यह जो question paper है मैंने इसको analyze किया है पहले एक question आया उसको एक जंगल लिख लिया उसके बाद जो दूसरा question आया है जैसे random sampling दे दिया numerical question है उसका ठीक है random sampling दे देगा आपको बार-बार question पुझेगा वह एक दो थीन चार बार यह question हर बार repeat हो रहा है same pattern से तो यह very important question है random sampling और probability के उपर जो question है इस तरीके से मैंने सभी के उपर लिखा है लगवर 5-6 page बनाए है यह short note निखे है ठीक है और यह पूरा section A के अलग section B के अलग यह पूरा analyze करके कि कोन question कितनी बार आया और कौन सबसे ज़्यादा important है वह सब मैंने बनाया है इस तरीके से पूरा मैंने इसको बनाया है तो मैं जैसे हर एक question paper को आप देखे हैं सबसे पहले मैंने आपके ऊपर एक question paper निकाला हुआ है अब मैं दिखा देता हूँ मैंने कहां से question paper यह मैंने question paper download किया है कुछ message के कुछ दूसी जंगे भी है download करके रखे है इन सब को मैंने पूरा analyze किया analyze करने के बाद मैं भी आपको दिखा देता हूँ कि आप जैसे ही एक first paper है एक माले जून 2017 का question paper है इसमें जो कितने question है जो mathematical नहीं आते हैं आपको कितने question करने है six questions करने है और एक मिज़ा 15 marks है ठीक है और बी में से two question करने है तो 40 marks के तो अगर आप mathematical चीजों को भी एक्स वह attend नहीं करते हो और जो theoretical question है वो chance पर clear कर लो गया अभी देख four example यह matrix वाला question है इसके उपर मैंने वीडियो बनाया है हुआ भी है तो आप इसको आसानी से कर सकते हो एक question हो गया उसके बाद यह frequency distribution quartile deviation निकालना इसके उपर भी वीडियो मैंने बनाया हूँ आप playlist में आप चेक कर सकते हैं अगर आप चाहों तो करना कर दोगे इसको बहुत simple है मैंने इसको उपर वीडियो है पूरी यूनिट बनाए हुई है वह आप देख सकते हो चलो पहले इसको छोड़ो mathematical को तो पहला question यह विदा उट्मेटिकल वाला आया है दूसरा question यह थोड़ा mathematical है छोड़ दो यह भी mathematical है छोड़ दो यह short note तीन करने है इसमें से आपको पांच देगा तो आप इसको भी कर सकते हो यानि कि 30 number के question अभी तक आपके हो गए उसके बाद यह probability and non probability यह भी mathematical question है तो पास होने जितने question लगबग आपके हर एक question paper में examiner आपको देता है लेकिन आप उसमें से एक भी question अगर miss कर दोगे तो आप फिर नहीं हो पाओ के पास same अगला December 17 वाला इसमें statistical method यह तो इसमें probability थोरी यह लिखने वाला question है आपको कोई mathematical solely नहीं करना है दूसरा different approach of probability थोरी तो यह भी क्या है एक लिखने वाला question है इसमें कोई mathematical आपको नहीं लिखना है तो इसको भी आप कर सकते हैं इसके बाद तीस question दिखाता हूं मैं आपको यह short note वाला पांच देने आपको इसमें से 3 करना है इस तरीके से आप और यह कितना होगे 45 marks होगे एक यह कर दो इसमें से stratification वाला जो लिखने वाला question है तो आपको 60 marks तक लगबग examiner आपको देता है 50 marks 60 marks तक आपको देता है कि जिसको mathematics नहीं आता है तो वो कर सकता है आसानी से exam set करने माला भी इस तरीकिस exam को set करता है कि जो है balance फिर भी क्या है हम उसको देख के डर जाते तो हमें क्या strategy अपनानी है जिसके mathematics के जो mathematics नहीं आता है जिसको थोड़ा कम आता है तो उनको यह question छोड़ने नहीं है मैं एक question आपको analyze करके वीडिय दिखाता हूं मैं आपको यह है 2019 कही है उसमें आपको देखो क्या है पहले decision making मगेरा के बारे में पूछ रहा है ठीक है और qr model के बारे में पूछ रहा है तो पहला question हो गया उसके बाद चलो mathematical छोड़ दो यह जो question है quartile deviation quartile कैसे निकालना decimal कैसे निकालना पी 90 percentile कैसे निकालन इसका पूरा question paper भी solve कर के लिए वीडियो भी बनी हुई है आप उसको देख सकते हैं mathematics चलो छोड़ दो आप mathematics नहीं करना तो पहला question हो गया दूसरा question यह sampling वावे managerial solution वाला probability वाला लिखना है हो गया दो question होगे तीसरा question इसको छोड़ दो यह short node वाला सिर्फ लिखना है तो त मैंने का मतलब यह है कि आप अगर लिखने वाले question भी अच्छे से लिखके attend करोगे तो आप hundred percent pass हो जाओगे और क्योंकि मैंने जैसे यह quartile deviation मैंने कुछ वीडियो जो बना दी है mathematics जो question आते average deviation quartile deviation coefficient skewness यह सब आप कर सकते हो playlist के अंदर जाके मेरी playlist बनी है channel के उपर तो आप उसको देखके पूरा कर सकते तो मैं चाहरा था कि एम एक student की help हो कि ताकि जो है वह अच्छे से पास कर सके exam को इसलिए मैंने वीडियो अपलोड की हैं लेकिन आपको भी इस तरीके से मुझे प्यार दिखाना पड़ेगा जो मैं इतनी मैनत कर रहा हूं like और subscribe करके वीडियो उसको पास कर सकता है असानी से लेकिन उसके साथ कम से कम आपको क्या है एक question आपको attend कर लेना चाहिए जैसे average deviation, quartile, CA कैसे simple है मैंने इसके ओपर वीडियो बनाया हुआ है आप देख सकते हो ठीक है तो अभी चलते हैं हम question के ओपर अब हमने इसमें क्या analysis कि कौन से question जो है सब आपको करने है अगर non mathematical student है तो लिखने वाले question आपको कौन से करने है और अगर आप mathematical course करने है तो उसमें कौन कौन से question आते हैं जिनके उपर आपको ज्यादा ध्यान देना है चलो तो सबसे पहले मैंने बताया था कि चार पांच पेज बनाए हुए है जैसे सबसे पहले ये random sampling देदेगा आपको numerical question है मैंने बोलता numerical question है तो ये बार-बार आ रहा है random sampling देदेगा उसकी probability आपके पूछेगा उसके बाद जो numerical question आता है coefficient of correlationship correlation coefficient निकालने के लिए बोलता है तिन चार बार ये question आया हुआ तो मैं ये सिर्फ है आपको दिखाने के लिए कि कितनी analysis किया है मैं ऐसे ही आपको नहीं बता रहा हूं ये चीजे मैं कोई भी गलाच चीजे गाय नहीं करता हूं जो actual चीज है वो ही मैं बताता हूं तो distribution है वो आपको दे देगा quartal deviation वगेरा पूछता है दो बार ये question आ चुका है ठीक है ये numerical question very important है कौन सा coefficient जो correlation के ओपर numerical question आप से पूछत रहा है rank correlation के ओपर तो मैं आपको सीधा आप लेके चलता हूं जैसे चीज स्वार distribution भी आया हुआ हुआ है ये ये short note आए हुए इतने सार है ठीक है इस तरीके से अब मैं सीधा चलता हूं आपको जो मैंने last page बनाया है इसके page पे जो आपको आने वाले हैं अगर आप चाहोगे कि आपको ये पूरा दिखाओं तो चलो अब आगे हैं हम सबसे important चीज पर जो theoretical question मैंने decide किया है कि आपको कर लेना चाहिए सिर्फ वो इसके उपर इसके उपर मैंने अल्लेडी वीडियो बनाया हुआ है वह पूरी यूनिट के उपर वीडियो बनाया हुआ उसमें मैंने बताया है कि matrix के उपर एक question आता है different type of matrix special matrix ठीक है और business application के इंदर का क्या यूज है ठीक है तो वह पूरी यूनिट आप कर सकते हो यह सबसे ज़्यादा बार यह question आया हुआ है तो इसको mathematics लिखने वाले question दोनों को सबसे ज़्यादा बार आई हुए है इसके मैं आपको बता रहा हूं और जो इसके बार सबसे ज़्यादा short note में भी आता है और long note में भी आता है वह है skewness what is skewness different जो कार्स का और बावलेज का जो कोफिशेंट ओफ इसके उपर मैंने वीडियो बनाया हुआ भई आप वह देख लेना ठीक है पूरी की पूरी unit है वह और उसको आप अगर पढ़ लोगे तो अच्छे से यह question भी आपका हो जाएगा यह वाला question भी आपका हो जाएगा ठीक है इसके उपर आ आता है short note, wrong note, axioms, तो उनको clearly share करना, different approach, सब यह approach के बारे में बताना है, जो basic axioms है उनके, उनको clear करना है states को, तो यह 4 questions सबसे ज़्यादा important है, उनको आपको छोड़ना नहीं है, पहला matrix, दूसरा probability sampling and non-probability sampling, तीसरा चुनियर, चोधा जो है approach of probability theory, यह इसके बाद मैंने यह पर line कीच दिया, यह यहां तक तो छोड़ना ही नहीं है कोई question, सबसे ज़्यादा question आए है, उसके बाद जो नीचे जो question है, वो एक एक बार करके आए है, तो इसलिए मैंने उनको थोड़ असा कम किया है, जैसे सबसे पहले, statistical method वाला question है, उसकी कूंस तीन category है, उनकी statistical method की, और उसको probability theory, probability theory के अंदर में ही आ जाएगा, यह question पका, probability theory के उपर बहुत question आ रहे है, और written में भी, और written में नहीं आता तो, right theory के लिखने के उपर आता, theory में नहीं आता, तो numerical में आ जाता हो, ठीक है, उसके बाद, role of decision making, classify करना है आपको OR model को, specific behavior characteristics के अंदर, तो इसको आप यह मेरे खाज़े first unit के अंदर में होगा, model of decision making, तो उसको आप कर लेना है, ठीक है, उसके बाद, G-square distribution के उपर एक question आता है, लिखने के लिए, ठीक है, what is G-square distribution, would you like to teach testing, कैसे जो है, it in testing the goodness of fit and testing independence of characterized data, तो G-square distribution के आपको उपर, आप long question आएगा, तो आपको उसको करना है, उसके बाद, statical hypothesis के उपर long question आता है, ठीक है, what do you mean, statical hypothesis, उसकी characteristics, good hypothesis क्या है, ठीक है, उसके significance लेवन, तो P-value test क्या है, वो आपको करना है, आठवा question हो गया, उसके बाद, नुवा question है, mode or model class क्या होती है, यह इसके उपर एक वीडियो बना, वीडियो नहीं, पूरी unit है, mode वा तो प्लीज उस भी unit को refer करें, जो मेरी playlist है, उससे आपका यह question हो जाएगा, कि mode किसको बोलते है, model class क्या है, mode वो ही है, जिसमें सबसे ज़्यादा बार कोई frequency पढ़ रही है, तो वो mode हो गया, और उसकी जो range है, model class हो गया, तो group data के अंदर में कैसे, और कौन-कौन से element है, उस पीच में बताना है, comment करना उसके जो variable योज हुए है, तो उसके बाद यह numerical question छोड़ देना, numerical question पर आऊँगा, ग्यार बाद जो question है आपका, वो आता stratification के उपर, मैंने अभी खोला था न, stratification, तो stratification क्या है, जो sample based होता है, stratification के उपर, तो representative of population, तो उसके बारे में बताना है, ठीक है, ऐसे करके आजाता है, उसके बाद question number 12, यह एक बार आया, question stratification वाला, उसके बाद time series analysis वाला question एक बार आया, उसके कौन-कौन से component होते है, time series analysis के, क्या relationship होती है, generally उनके बीज में, components के बीज में, उसके बाद application of quantitative techniques, quantitative techniques की क्या applications है, business के अंदर, उसके क्या function है, management के अंद है, short note के ऊपर मैंने छोटे-छोटी videos है, जो short note बनेंगे, कुछ short note मैंने बनाए हुए है, मैं short note भी आपको बताता हूं, तो यह 13 question में, मैंने आपको बताया, 13 question में, यह 4 question तो सबसे ज़्यादा आ रहे है, first वाले, ठीक है, उसके बाद यह 2-2 बार आ रहे है, according to priority मैंने लेकिन करना, क्योंकि रिस्क नहीं लेना क्योंकि एक भी question कम हो गया, अब नोन mathematical student के लिए तो गडबड हो जाएगा, उसके बाद numerical questions के ऊपर चलते हैं, हम जो हमें सेट के अंदर आते हैं, सबसे ज़्यादा जो question आता है, वा आता random sampling के ऊपर, आपको एक random sampling दे देदेगा, उसकी बोलेगा probability theory find out कीजिए, लगबग, maximum time पे ये question आ रहा है, इसके उपर अभी तक मैं कोई video नहीं बनाया, देखते हैं, बनाते हैं, उसके बाद quartile, second quartile, decimal, और percentile कैसे निकालते हैं, इसके उपर video बनाया हुआ है, पूरी unit है, ये ऐसा question आता है, बहुत simple है, इस तरीके क कोई question आता है, तो पकार and करें, उसके लिए मेरी video देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में, उसके बाद, determine the correlation coefficient, correlation coefficient कैसे निकालना है, variables का, इसको भी बहुत ज़्यादा बार आया हुआ है, उसके बाद एक है, आपको कुछ data दे देगा, उसके बाद बोलेगा, rank correlation coefficient निकालो इसका, इसके बाद, इसके बाद, जो नेक्स्ट आने वाला question है, वो आपको दो type के samples दे देगा, उनका बोलेगा, इसकी average life इतनी है, बल्प वगेरा, या उसका horse रन इतना है, इसका standard deviation इतना है, तो उन दोनों के बीच में, कुछ दोनों batch के बीच में, differences बताईए, significant differences, या कुछ area द बीच में इतना है, तो मैं उसको find out कीजिए, ये question 4 सबसे ज़्यादा आने वाले हैं, इसी इस तरीके से, उसके बाद next question, आपको एक frequency distribution दे देगा, quarter deviation निकालना है, इसके ओपर video मैंने बनाया हुआ है, आप उसको कर सकते हैं, आप उसको कर सकते हैं, उसके बाद average deviation कैसे निकालना है, इसके ओपर भी video बना हुआ है, आप कर सकते हैं, उसके बाद test the hypothesis के ओपर एक numerical question आता है, आप जानकर हैरान हैंगे कि इन ही चीजों के ओपर mathematical question आ रहे हैं, ठीक है, तो इसमें से maximum तो आप कर लोगे, ठीक है, जैसे quartile deviation, ठीक है, और उसके बाद frequency distribution, average deviation, तो जो बागी बच्चे हैं, उसके उपर मैं देखता हूँ, कोशिज करता हूँ, वीडियो बनाने की, तो आपका doubt के लिए हो गया, theoretical question अच्छे से करना है, mathematical question पर ज्यादा ध्यान नहीं देना, जो यह मैंने mathematical question इतना analyze करने के वे, साथ हैं, उसमें से कुछ के उपर मैंने वीडियो अलेडी बना दिया है, उनको अच्छे से कर लेना है, अब रहेगा सिर्फ एक question, ठीक है, जो है short note के बारे में, तो यह short note के बारे में, यहां से शुरू होता है, तो मैंने जो short note सबसे ज़्यादा, मैंने कुछ वीडियो बना च smoothing, यह very important है, दो बार repeat हुआ है, उसके बाद central limit theorem क्या है, यह भी repeat हुआ है question, उसके बाद identity matrix, इसके ओपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते है, identity matrix के ओपर, उसके बाद जो question आया हुआ है, more than ओगी, और less than ओगी, ओगी हुआ है, यह repeat हुआ है question, एक है possible distribution, यह repeat हुआ question, दो तिन बार आ चुका है, उसके बाद non probability sampling method, यह long में भी आया है, short में भी आया हुआ है, इसलिए इसको कर लेना, तो यह तो है repeating question, और बाकि जो है single single में आए हुए है, जैसे physical distribution एक बार आया है, sampling with replacement एक बार आया है, उसके बाद scalar matrix, scalar matrix के ओपर मैंने already video बनाया हुआ, आप उसको देख सकते है, rank correlation, इसके ओपर mathematical question आता है, mathematical नहीं आएगा, तो short note में आया हुआ है, उसके बाद systematic sampling, उसके बाद null matrix, इसके ओपर video बनाया हुआ, आप देख सकते है, उसके बाद quantile, quantile कैसे है, क्या निकालना है, मैंने उसके ओप probability, यह very important है, यह short note में आया हुआ है, short note में नहीं आता है, तो long में आया हुआ है, यह important है वही, इसको कर लेना, ठीक है, इसके तब power curve of the test, the power curve of the test, एक बार आया हुआ है, mixed auto regression, moving average model, यह एक बार आया हुआ है, उसके बाद coefficient of variation, coefficient of variation, इसके पर video बना हुआ है, देख लेना है, उसके बाद stratified sampling, क्या होता है, इसका एक बार आया हुआ है, इसको आप कर लेना, list, list square criteria, एक बार आया हुआ है, polynomial function, इसके उपर बनाया हुआ हुआ है, वीडियो, आप देख सकते हैं, उसके बाद आगया seasonality, इसको चेक कर लेना, algebraic and transitional function, उसके बाद quartile deviation, यह उपर भी आया तो quartile deviation के उपर mathematical यह short note आता ही रहता है, इसके उपर वीडियो बना हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद यह non probability probability वाला होई गया, maximum criteria of decision making, इस maximum criteria of decision making, list square criteria, और arithmetic progression, AP के उपर एक बार short note आया है, criteria of fashion, छोड़ दो null hypothesis के उपर एक null hypothesis, यह थोड़ा गया है, इसके उपर आया हुआ है, तो यह थे short note, इनको आप कर लेना, तो आपके मतलब लगबग 5 आते हैं short note, उसमें से 3 आपको करने होते हैं, तो आपको लगबग मिली जाएगा, मतलब theoretical value का भी बहुत ज़्यादा ध्यान लगता है, MS08 के लगता है, आपको पास होना है, अप mathematical कितने आ रहे हैं mathematical, यह 8 टाइप के question आते हैं, hypothesis वाला एक बार आया है, test of hypothesis, average deviation वाला आ जाता है, उसके पर video बनाया है, frequency distribution दे के, quartile deviation निकालना, coefficient निकालना, इसके बार वीडियो बनाया है, वो आज हो जाएगा, और इसके बाद यह वीडियो नहीं बनाया है, यह ज्यादा आ रहा है, average life दे देता है, उसमें निकालना है, rank correlation वाला नहीं बनाया है, coefficient of correlation, यह देख लेना, वीडियो, उसके बार acute, यह कैसे आपको central tendency वाले के अंदर है, quartile, decentile, और percentile कैसे निकालना है, ठीक है, तो इन type के question को आपको कोशिश करना है, अगर करना है mathematical तो यह करना है, और मैंने बता दिया कहां कहां पर यह है, और theoretical कौन से question आते हैं ज्यादा, mathematical कौन से question आते हैं ज्यादा, short note में कौन से question ज्यादा आते हैं, और all lady उनके ओपर video भी मैंने बना दिया, अब मैंने ही सोचता कि MS8 में आपको ज्यादा कुछ problem होनी चाहिए, थोड़ी सी तो महनत करने पड़ेगी आपको, क्योंकि मैंने इसको अगर इतने page बना के उनको sort out करके इतना महनत किया, तो एक like तो video के लिए बनता है और subscribe भी बनता है चैनल के लिए ठीक है, तो please अपना यार प्यार दिखाओ, like और subscribe करके वीडियो को, और आगली वीडियो आपको किस बेस पर चीज़िए, कौन से code के उपर चीज़िए, तो please comment करके बताओ, उसी पर मैं कोसिच करूँगा time निकाल के बनाने के लिए, आसर कर तो आप सावी टीक हो में, best of luck for the exam, thank you.